नमस्ते फ्रेंज राधे राधे स्वागत हैब सबका मेरे चैनल आर्यस ब्लाग पे आज मैं आप लोग के लिए रोटीन से भर पूर यमी सब रिखफास्ट की रेस्पी लेकर आई हूँ इसकी खास बात पता है कि आप लोग को कि यह जटपट बन जाती हो दो बूद तेल में यह गजाएगी लिजह दीख सकते है मेंने एक लख दिया था बने यह पाणी कर दम होने के लिए उस्में लेख कटोभी मैंने सोय चंक और यह झटाल दिया हमेने थोड़ा सा नमक ताकि नमक अंदर तक शोया चंप में अंदर तक चला जए और फीका फीका सा न लेगई खाने में देख सकते हैं इसे 3-4 मिनट तक उबाल लेंगे उबालने के बाद इसे मैंने 5 मिनुटले एल धग दिया था अब हम इसे चान लेंगे अब हम इस निचोड के इसके साधा पानी निकाल दिया है इक प्लेट ले लिए है मैंने इसमें डाल देया है इग चममज हाई अद्रक लसनू पेष्ट और इसमें डाल दिया दो चममज नोफलाः और हम की डाल दिया इसके बार दो चममज चावल बेड़ी माइल सकते हैं और डाल दिया हमे은 ऀसमय एक चममज लाल मिशबावडर एक चममज गदम मसाला और थोड़ा सा नमक क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था इसलिए थोड़ा सा ही डालेंगे इन सब चीजों को डालके हम अच्छे से कर देंगे mix दोस्तों चैनल पहली बार है तो subscribe ज़दूर कीजिएगा आइसरे नही नहीं इंट्रेस्टिक रेसपी देखने के लिए और इधर मैंने चड़ा दिया कड़ाई कड़ाई अच्छे से मैं गदम हो गई है और दो बूर्द तेल देख सकते हैं मैंने बिल्कुल कम तेल डाला है और इस तरदीके हम फैला देंगे चाल से तब तेल को और जो हमने सोया चंग नगखा था इसको हम कड़ाई में डालके इस तरीके से एक बार मिला लेंगे अच्छे से फैला के इस तरीके से छोड़ देंगे धीमियाज पर यह बिल्लकुल क्रिस्प हो जाएगा यह देख सकते इसका कलर भी चेंज हो गया है इसे थोड़ा टाइम लग दाला है और आप उस दीप्राई भी कर सकते हैं और हम एंडाल लिया उसमें एक चंग बिल्कुल बार इक कटागवा लसन जरक भी आप डाल सकते हैं हो अगर आपके पास तो मेरे पास नहीं था और यह देख सकते हैं रफली चॉप मैंने एक प्याज लिया है मीडियम इसको भी डाल के एक मिनट के लिए भूल लेंगे इसका आल दाल दिया हमने एक सिच्वला मेंस इसको भी डाल के हम मिला लेंगे और के लिए यह टेमाटक जिसका पीज्ष मैं निकाल दिया है और मैंने डाल दिया है एक चमर सोया सास है आपके पास लाइट हो भी डाल सकते हैं और आधा चमर डाल दिया हमेने काली मीज का पाउडर डाल के सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ज्यादा उसी ओवर को नहीं करना है सब्जियों को और जो सोया चंग हमने लखा था वो भी हम डाल लेंगे इसमें थोड़ा सब्जिया डाली वैसे नमक हमने पहले भी डाल रखा था तो ज्यादा नहीं डालना है देख सकते हैं वो भी डालके हमने मिक्स कर लिया और बिल्कुल थोड़ी सी मिरे पास थी धनिया वो भी हमने डाल दिया है सर्दियों का जने धनिया बहुत ही अच्छी हरी ताजी आ रही है तो डाल लिएगा जरूर्द मेरे पास थोड़ा सा ही था यह देख सकते हैं कितना मज़ेदार ब्रेकफास फटाफट बन के तयार है दो बून तेल में बहुत ही हेल्दी बहुत ही टेस्टी प्रोटीन से भरपूर आप लोग भी ट्राइ कीजिए गा मिलते एक और वीडियो तब तक के लिए बाई